You are watching Bitbns news.
आज की headlines. Crypto India, PM Modi ने कथित तौर पर Crypto रेगुलेशन के बारे में एक उच्च स्तरीय मीटिंग की आयोजना की। सोर्स इकोनॉमिक टाइम्स। पॉलीगॉन ने एथेरियम पुश को चलाने के लिए 500 मिलियन डॉलर की डील में प्रेडिक्टेबल लैब्स को एक्वायर किया। इंडिया ने ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को अपनाने के लिए पाँच साल का रोड मैप तैयार किया। व्हाट्सएप ने यूएस में Crypto पेमेंट्स पायलट प्रोग्राम शुरू किया। रेडिट ने सब रेडिट के लिए कस्टम टोकन के साथ Ethereum based community point beta program को पेश किया। ब्लॉकचेन स्पेस अपने गेमफाई गिल्ड्स को सैंडबॉक्स पे ला रहा है। लंदन हार्टफोर्ड अपग्रेड के बाद एक दशमलव एक पांच मिलियन इथेरियम बर्न कर दिए गए। पेप्सी का पहला एनएफटी कलेक्शन म्यूजिक में ब्रांड लेगेसी के लिए एक इंपॉर्टेंट टिप। भारत में Crypto रेगुलेशन के आसपास चल रही डिबेट में लेटेस्ट अपडेट, अथॉरिटीज ने इस गुरुवार को एक हाई लेवल मीटिंग के लिए मैनिफोल्ड रेगुलेटर ऑप्शंस पर चर्चा करने के लिए उनके रिस्पेक्टिव प्रोफेशनल्स और ओपोनेंट्स वेट टुगेदर। इसके अलावा चर्चा में इस मामले पर भारतीय रिजर्व बैंक के पीओवी के साथ साथ Crypto पर स्टेक होल्डर के अप्रोच को भी शामिल किया गया। इकोनॉमिक टाइम की इनसाइडर की रिपोर्ट के अनुसार पीएम अब इन पर अंतिम निर्णय लेंगे। हालांकि भारत में Crypto के लिए रेगुलेटरी फ्रेमवर्क पर निर्णय तक पहुंचने के लिए चर्चा प्रक्रिया को आज भी जारी रखा जा सकता है, जबकि वित्त मंत्रालय ने प्रपोज्ड बिल पर एक ड्राफ्ट नोट को अंतिम रूप दिया था। फिर भी इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स के बाद अधिकारियों ने भारतीय Cryptocurrency और ऑफिशियल डिजिटल बिल 2021 पर और विचार विमर्श करने का समझौता किया है। हाल ही में लिए डिसीजन से एथेरियम नेटवर्क्स की कैपेसिटी का एक्सपैंड करने और ब्रॉडर अडॉप्शन का मार्ग प्रशस्त करने के लिए कंपनी की ब्रॉडर स्ट्रैटेजी के हिस्से के रूप में आया है। हालांकि नेटवर्क यूजिबिलिटी के मामले में एथेरियम इंडस्ट्री पर हावी है, लेकिन इसकी हाई गैस फी नए बाजार के खिलाड़ियों के लिए एक बाधा रही है। Predicate Labs Mir blockchain protocol के पीछे डेवलपर है, जिसमें जीरो नॉलेज रोलअप्स के लिए टेक्नोलॉजी है, जो ट्रांजैक्शन प्रोसेसिंग को तेज करने और फीस कम करने के लिए एथेरियम से डेटा ऑफलोड कर सकती है। भारत ने देश में ब्लॉकचेन तकनीक को अपनाने के लिए पांच साल का रोड मैप जारी किया है। नेशनल ब्लॉकचेन स्ट्रैटेजी कहा जाता है। रोड मैप इकोनॉमी के डिफरेंट एरियाज में ब्लॉकचेन को बढ़ावा देने पर फोकस्ड है और इसका ऑब्जेक्टिव प्राइवेट सेक्टर और सरकार के बीच क्लोज कॉपरेशन को बढ़ावा देना है। भारत के इलेक्ट्रॉनिक्स और मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी द्वारा हाल ही में पब्लिश्ड बावन पेज डॉक्यूमेंट इस वर्ष की शुरुआत में जारी किए गए एक का updated वर्जन है। दुनिया की सबसे बड़ी मोबाइल मैसेजिंग सर्विसेज में से एक नई सुविधा शुरू कर रही है जो अपने यूजर्स को Crypto एसेट भेजने और प्राप्त करने में सक्षम बनाती है।
अमेरिकन प्लेटफॉर्म व्हाट्सएप ने अभी एक नया पायलट प्रोग्राम की घोषणा की है जो नोवी को इंटीग्रेट करता है, जो प्रमुख सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक अब मेटा द्वारा विकसित डिजिटल वॉलेट है। यूएस आधारित व्हाट्सएप यूजर्स अब अन्य किसी ऐप पर स्विच करे बिना डिजिटल करेंसी एक्सचेंज कर सकेंगे। पॉपुलर फोरम और news aggregation web portal Reddit ने firms community point beta program का खुलासा किया है, जहां रेडिट यूजर्स सब रेडिट के लिए कस्टम टोकन के साथ अपने कम्युनिटी का एक पीस रख सकते हैं। जुलाई के अंत में रेडिट ने घोषणा की कि प्लेटफॉर्म का community point system layer two protocol Arbitrum का लाभ उठाएगा। इस हफ्ते रेडिट ने एक नई वेबसाइट का खुलासा किया जिसमें कम्युनिटी पॉइंट्स बीटा प्रोग्राम की सुविधा है, जो कहती है कि रेडिट पैट्रॉन यूनिक सबरेडिट से जुड़ी बेसिक क्रिप्टो एसेट का लाभ उठाने में सक्षम होंगे। लेकिन अभी वेट लिस्ट है, बट यूजर्स रेडिट द्वारा बनाए गए फॉर्म से साइन अप कर सकते हैं। ब्लॉकचेन स्पेस टीम द्वारा शेयर की गई ऑफिशियल अनाउंसमेंट के अनुसार इसने द सैंडबॉक्स के साथ पार्टनरशिप शुरू की, जो सबसे बड़े डिसेंट्रलाइज्ड गेमिंग एनवायरनमेंट में से एक है। नई पार्टनरशिप के साथ द सैंडबॉक्स मेटावर्स अब 2600 गिल्ड में छह लाख अस्सी हजार प्लेयर के लिए ओपन किया गया है। पहले दिनों में दोनों टीमों ने पहले ही कोलैबोरेशन किया है। उन्होंने एक फिलिपिनो कम्युनिटी और इस देश को एक dedicated unique land experience launch किया है। इनटू द ब्लॉक के डेटा के अनुसार लंदन हार्ड फोर्क अपग्रेड के बाद अब तक एक दशमलव एक पाँच मिलियन एथेरियम बर्न हो चुके हैं। लंदन अपग्रेड के लगभग चार महीने बाद बेस फी में एक दशमलव एक पाँच मिलियन एथेरियम एथेरियम की मौजूदा कीमत पर चार दशमलव सात बिलियन डॉलर से अधिक वैल्यू के बर्न हो गए हैं और सर्कुलेटिंग सप्लाई से परमानेंटली हटा दिए गए हैं। पेप्सी की अनाउंसमेंट कि वह एनएफटी स्पेस में एंटर कर रही है ने बहुत चर्चा पैदा की। ब्रांड ने अपनी Pepsi mic drop genesis NFT collection को छोड़ दिया। यह कलेक्शन म्यूजिक में पेप्सी की रूट्स और इसकी इंप्रेसिव लेगेसी को श्रद्धांजलि देता है। ब्रांड अठारह सौ तिरानवे यूनिक जनरेटिव स्टाइल एनएफटी बना रहा है, जो 10 दिसंबर 12 बजे ईएसटी पर एथेरियम ब्लॉकचेन पर लाइव होगा। कलेक्शन यूजर्स के लिए फ्री में अवेलेबल होगा। केवल अटैच्ड गैस चार्जेस का पेमेंट करना होगा। अठारह सौ तिरानवे एनएफटी इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये उस वर्ष का रेफरेंस है जिस वर्ष पेप्सी का जन्म हुआ था।